हरे कृष्णा राधिरादेश अभी ठाकुर भक्तों को मेरा प्रणाम कैसे आप सब लोग देखिए मेरे डेकोरेशन की जो प्रिप्रेशन सब हो गई है मैंने लटो को पाल जी को आज ही बिटा दिया बहुत अच्छा लग रहा है डेकोरेशन एक बार का हो गया क्योंकि माद मुझे लगा नहीं था कि इतने कमेंट्स आएंगे बट आगे सबसे पहली कमेंट्स जो आई है ममता जा जी की आई है कुंज बिहारी श्री हरीदास दुलारी सकी तीके मैं सकी हूँ मैं भाया बहा सकती हो आप मुझे आपके श्रीलाल जू दर्शन बड़े ही प्यारे है सकी बड़ी प्यारी अनुपम छबी छटा लावन्य है उनकी प्यास प्यारी सी मुस्काल लिए रहते हैं जब वह को देखो सकी जो कोई प्रश्ण नहीं पर रिदई में एक ललक हुई जो आपके रिदे तक पहुचाने का कि इच्छो खूलाडली जू की कुर्पा से सकी ज इनका कहना एक कि आप कि शोरी जी लेके आए चोटे लड़ू पाई जी के साथ देखिए अभी तक कोई प्लानिंग नहीं है अगर उनको आना हुआ तो खुद आ जाएगी दूसरा कमेंट जो है देखिए शार्की लवस जाकी जी का है तो उन्होंने तीन क्वेशन्स वाला ड्रेस आपने प्रभू जी के लिए कौन सी बनाई है दिखिए हैवी ड्रेस मुझे खुद पसंद नहीं है जादा पनाना बट बैस सिंपल में से उसको हेवीनेस देने का जो एक मेरा बोल सकते हैं कि एक होता है कि रहतन होता है तो वही होता है और इसी मेरे पास मुझे डिफिकल जाता है फोड़ा इट्स निताई जी कमेंट करती है और यू कनेक्टेड विच इसकों जी नहीं मैं इसकों से कनेक्टेड नहीं हूँ और यूटूब यूर फुल टाइम जोब नहीं है मैं अभी पढ़ रहा हूँ और यह मैं ऐसे ही करता हूँ मुझे पस यह लड्डू को किस दिरेक्शन में शुला चाही है और जन्मास्टमी के दिन लड्डू को सुबह ही तयार करे या राध 12 बजे आइमिन उन्हें न्यूड ड्रेस तो आप उनको फूर्वो पश्रिम डिरेक्शन में सुला सकते हैं लड़ू गुपाल के पंचामरत के लिए कौन कुन सी चीज़े यूज की जाती है और क्या लड़ू गुपाल ये का पंचामरत प्रसाद और स्नान कराने वाला पंचामरत सेम होता है अगर आप लगा रहे हैं तो अलग रखिए और अगर आप सेमां करा रहे हैं तो अलग पंचामरत स way को पंचामरत में पूछते हैं कि लड़ू गुपाल के लिए जन्मास्ट्वीपदेशन डेकोरेशन डेदो कि यह डेकोरेशन आने वाला है मुझे बहुत पष़लाई सिंपल साढ़ीों से मैंने किया है तो वह भी डेकोरेशन जल्दी आए गा रांपाल सिंग जी भी मुझे दो कोस्यन पुछते हैं रात 12 बज्जे गुपाल ही को कैसे लाइट का टायम होता है दूसरी बात रात 12 बज लगाते हैं बहुत लोग जो है नंदोट्सों के दिशपन लगाते हैं या फिर सादा भूग लगाते हैं हमारे यह फलाहार लगता है तो उसके बाद राना पंचल जी पूछते हैं राना जी हमारी यह तो क्या क्या करते हैं तो आपके रिलेशन्स में रिलेटिव में जैसे सेलिबरेट कर सकते हैं क्योंकि देखिए हर एक जगा का तरीका तरीका तरीके अलग होते हैं पारने का डेकोरेशन का वीडियो कब डालोगे तो यह डेकोरेशन का वीडियो आएगा तब सब डेकोरेशन मैं उसी के अंदर डाल दूगा तो यह पालना देखिए बहुत सुंदर लग रहा है आप मेरे वुपाल जी को भी देख सकते हैं मनीशा तिपलिया जी पूछती है आप लड़ोग वपाल को इरिंग की चीज से चिपकाते देखिए यह जो है मैं उनको एक श्रिंगार वाला गोंद मिलता है यलो कलर का तो उससे जो है मैं उनकी एरिंग चिपकाता हूं तो आपको आप वी वैक्स मतलब की हनी वैक्स होता है वो इस्तवाल कर सकते हैं यह प अब एक विरेंदर सिंग जी पूछते है लड़ो गुपाल का ज्वेलरी और कलेक्शन का वीडियो कब बनाऊगे जनमास्त में होने दीजिए पहले मुझे बहुत बिजी हो जनमास्त मी के रिलेटर तो वह हो जाने दीजिए फुरसत में बनाएंगे फुरसत में देखेंग होने 12 path मनेगी और महराराष्ट में हम 11 राथ 12 बजे हम जनमास्त में मनाएंगे बहुत। अब से मना सकते हैं अभी यहाइव सब ही महले वाले या फिर सब रिलेशन वाले जो है 11 यारा त्रीक को मैं आएँगे तो मैं आकेलावारा को नहीं मनाऊँगा मैं उनके साथ ही मनाऊँगा तो उस दिन ही मैं सब के साथ में सेलिबरेट करूँगा चारकी लवस जाकी फिर से पोशन पुछते हैं लड़ू गोपाल के आपने जितने भी पोशाके बनाई हैं उन में से आपका फेवरेट कौन सा है आप ये जो उन्हों के पैनी है ये भी फ स्राम दिवानी जी पूछती है श्री आदे मैं आपसे पूछना चाहती हूं कि हम जब ठाकोजी पर अपना प्याब दिखाते हैं तो बहुत लोग जो है चुम्बन भी करते हैं तो यह सही है या गलत जरूर जरूर बताएगा दिखिए यह बात अभी बोल नहीं सकते कुछ हरे की भावना अपनी अपनी अलग होती है कोई उनको बेटे की रूप में पूछता है तो देखे इसके लिए मुझे तो नहीं लगता कि कोई नियम होना चाहिए क्योंकि यह फ्रेम से रिलेटेड कोई चीज है तो देखिए हर एक का नियम अलग होता है यह तो तो हरेक बनाओ तो जरूर बनाएंगे कलेक्शन विरेंद्र सिंग जी पोलते हैं राजस्तानी जोकर वाला वीडियो बनाओ देखिए जोकर नहीं होता है चोकर होता है जिसे नेकलेस बुलाया जाता है यह उपर वाला नेकलेस तो इसके एक वीडियो में डाली हुई है और अगर कोई मैं आपको क्या करूंगा इंस्टाग्राम पे जो है फोटो पोस्त कर दोंगा या फिर जो एक वीडियो बनाओगा इस सबान कैसा कैसा होता है तो आपको जद्दुसी के बारे में बताओंगा जद्दुसी मुझे 20 रुपए तोले के हिसाप से मिलता है तो वह ग्राम के हिस खंडित नहीं हो जाए तो उनसका भी क्या करें अलका खकर अन्वास से हुए यह बात उनके जो विग्रह है तो व उनका विसरजन करना चाहिए खंडित विग्रह घर पे बहुत लोग नहीं रखते हैं तो आपको उनका विसर्जान कराना चाहिए या फिर आप चाहे तो अभी एक हमारे आपे छोटी विटल रुत्माई की मुर्ती है तो हमारी वह भी थोड़ी सी कंडिसी हो गई है पर अभी भी हुआ हमारे पूजा में है अवेलिबल क्योंकि हमारा मन नहीं करता उसे ठेकने का तो यह आपके हिसाब से है आप क्या कर सकते है तो उसे आप जो है विसर्जित कर सकते है नदी प्रवाह में आफिर किसी भी जलाशाय में आप उसको विसर्जित कर सकते है तो उसके बाद में देखे दोस्तों आशा रागी जी कमेंट करती है आप अपने मंदिर का भी वीड चल रहा है प्राची राजपूर जी बहुती है भाई मेरा लड़ू वपार का थीलक लगाना वाला खतर हो गाया पर मुझे मार्केट में मिल नहीं रहा देख सकते हैं आपको वी वैक्स मिल जाएगा उनलाइन तो आप उसका इस्तिमाल जो है इसी लिए कर सकते हैं और बी वैक्स का आप इस्तिमाल कर सकते हैं हमी वैक्स मिलता है उसका भी आप इस्तिमाल कर सकते हैं उसके बाद में एक कमेंट आया है जन्मास्तिमी के दिन क्या करें अच्छा सा डेकोरेशन करें रिखें डेकोरेशन आने वाला है रादे रादे जी शारीनी गरग जी रादे र यह है बढ़े लड़ो गपाल जी लेना चाहते हो चोटे लड़ो गपाल क्रिश्ण भगवान तो आप उस हिसाब से सोचेंगे तो आपको सब चीज़े असान लगीगी बट आप जो है उनको जो आप देना चाहते तो बिल्कुल दे सकते हैं पूछते हैं बेडर्रूमें रख सकते हैं घर में जगा कि उनको बेड़ के उपर नहीं रखना है भाईया कल 56 भोग वाली दीपक सिंग रावाज जी पूछते भाईया कल 56 भोग वाली वीडियो देखी थी है यहाँ पर थर्मकॉल की कटोरी मिलती है तो क्या हम स्टील की कटोरी में भोग लगा सकते हैं हमसे जितनी भी भोग बन पाए उन सब का जी हाँ बिलकुल लगा सकते है स्टील के इसे अंदर कोई ऐसा जो प्रॉपर नियम जो है बोल नहीं सकते है क्योंकि मैंने कुछ देखा है कि थर्मकॉल के इसके अंदर लगाते है तो पवित्र माना जाता है तो स्टील आप कोई भी बरतर में जो भी आपके पास अवेलेबल हो दिखिए ऐसा नहीं है क तुलसी पत्र जो है उसके अंदर अवश्य डालेगा ठीक है युगानिति का शर्मा जी पूछती है आप काना जी के मुकुट के ब्रोच का टुटोरियल कब डालेगा देखिए जन्मास्त में हो जाने दीजिए जन्मास्त में व्रत कब करना है देखिए हम 11 का करेंगे आप चाहें तो व्रंदावन के हिसाब से 12 का कर सकते हैं काना जी का फुल सिंगार प्लीज अपनी वीडियो में बताना कैसे करें आप घर का अपने काना का प्लीज बहुत सारी वीडियों से आप देख सकते हैं फिर भी और जब भी नया करूँगा तब डालोगा आशीश राज छी को जुबते हैं घोला में नियुक्ता है तो थी चलता है अगर अपतौश एक्टा वहम में बड़ी जी घोले के संभान के ने पहले में जुले में ने लीट subconscious अये पार है अब बड़ी हैं तो तोड़े हेवी हैं तो मैं लड़ो गुपाल जी का जूला नहीं बना सकता क्योंकि इसके अंदर बहुत रिस्क है कोई भी आप कोई पटी वगएरे का साहेता से आप खुछ बना सकते हो आपके रिस्क के उपर और उसको आपको एक साउधानी देनी है मजबुती देनी है तो आप बना सकते हैं तो नीरज गुपता जी बोलते हैं रादे रादे जी जन्माष्ट में व्रत उद्यापन कैसे करें देखिए बहुत लोग जो है चांद को अर्ग देखे जो है यह व्रत तोड़ते हैं बट हमारे आपे कोई नियम नहीं है आरती के बाद पूजा के बाद लड़ो गुपाल जी के साथ में उनको भोग लगाने के बाद हम लोग जो है व्रत छोड़ते हैं तोड़ते हैं उद्यापन करते हैं आपकी भाशा में आती मंडल जी पूछते हैं जन्माष्ट में सबसे ज़्यादा जरूरी क्या होता है लड़ो गुपाल जी के लिए जर हमारे परमपरा से चले मेरे ममी करती थी मेरे ममी के पहले जो भी करते थे उनके हिसाब से मैं वहीं नियम पॉलो करता हूं लड़ों को कौन से फॉल और फॉल चढ़ाने चाहिए तो रही के खीरा चलाईये बाकी कोई भी फल मिल जाते है अबही जो सीजन के अकार्डें मिल है जाते हैं तो फूरी के विल जाए प्ल antibiot कम लीजाए फोलो फूरŽ को पारव। कोई नियम आप देखने जाओंगे तो इतने नियम मिल जाएंगे साथ हमें अगर करोगे तो वह बारा जन आपको 12 नियम आपको किसका जो फॉलौ करना है वह आपको देखना है या आप प्लॉवक शेर करेंगे प्लीज रिप्लाइद देखे त्राइब यह प्लिदी का नहीं हो पॉत लोग खीरा काटे हैं हमारे आपे नहीं होता है हम डिरेक्टली उनका पंचामर स्मयान करके जो है वह जनम कराते हैं सीमा सैनी जी अल लड़ू गपाल जी की ड्रेस का और चोली का मेजरमेंट से रिलेटेड वीडियो डाली है आप देख सकते हैं चाहे तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन मॉक्स में द सकते हैं चांद को अरग देना इस दिन शुब माना जाता है युकांदिका शर्मा जनमार्तमी की पूजा जरूरी बाते को पूजा के समय ध्यान देना चाहिए तो देखिए यह मैं जो वीडियो बनाऊंगा लास्ट में या फिर नेक्स्ट वीडियो में जो है मैं एक्स्ले आप को डेट याद है के अले मना सकते हैं आगर आप चाहों तो जनमार्तमी पे हैं एक ही मना सकते हैं या आपकी सब्से pen वे जनमा स्रèse में बिलकोर मंहें मनाना चाहिए प्रबीन जंदर पूछते हैं लड़ों वपावपाव जी को किस टाइम भोग लगाना है पूर्ब भोग लगाते है वैसे लगाना चाहिए जनवाशनी में व्लॉक आप भी दिखाईएगा हरे कृष्णा जी देखिए मैं ट्राय करूँगा मेरे काना जी की मुर्ति बहुत काली हो गई है फेस से चंदल लगाने से उनको कैसे क्लीन किया जा सकता है दिखिए मैं सजेस्ट करूँगा आप उनको आठ दिन दही से स्नान कराईए आठ दिन दही स कुछ सी डेट की मना रहे हूं मैं 11 की मना रहा हूं कावे शर्मा जी पुछते हैं दो तीन कोशन चार कोशन पुछते हैं एक जन्माष्ट मी को सुभाबी पंचामृत से इस त्नान करना चाहो तो करा सकते हैं उस दिन किस कलर की ड्रेस पहनाए यसा कोई नहीं है जो भी कराते हैं तो आप चाहों तो ग्यारा दस बज़े भी सब्सक्राइब कम है तब भी आप उनका 25 कराना स्टार्ट कर सकते हैं जन्माश्मी कब है इनका एक लास्ट पूजा की कुछ तैयारी समान काना जी को अर्पित बारा टो ईए दिखहें मुझे समझ में नहीं आ रहा डाली ता अघ्रवाजी पुछती जन्माश्मी कब है तो देखें जन्माश्मी ग्यारा की भी है बारा की भी है तो आप कोई भी एक दिन पकड़के मड़ा सकते हैं राजस्तामी गुडिया जी पुछते हैं क्या जन्मास्तमी वाले दिन लगपाल जी को जूले में बिठाना ज़रूरी होता है देखे मेरे पास चार साल से पहले जूला नहीं था तो इस साल में मेरा जूला आया तो मैंने तो नहीं बिठाया और ऐसा कोई नियब नहीं है कि बिठाना चाहिए नीरो शर्मा आजी पूछते आपके मन में नए आइडिया माइंड में कैसे आते हैं वह बताए तो देखे आइडियास का तो देखे मेरे मन में अपने आप आ जाते हैं तो ऐसा मतलब कि इनकी कृपा है इनकी क्रिपा से सब जो है पॉसिबल होता है तो यहीं मुझे उनको अगर कुछ चाहिए होता है तो वही मेरे दिमाग में बत्ती जला देते हैं और जो है आइडियास मुझा आते हैं देखे और फिर विकी जहां पुछते हैं क्या जब मास्तमी की दिन काना जी को रात बार बजे के बाद स्नान कराने और उनका शिघार कराईये उस दिन उनका जरम कराना होता है तो आप उनको स्नान और शिंगार अभश्य कीजेगा रात बारा बजे ठीके पुर्वा मैनी जी पूछती है प्रभुजी लड़ों गपाल के पोशाक और पगड़ी या ज्वेलरी प्रवाहित कर सकते हैं या फिर आप उनको विसरजित कर सकते हैं या आप आपके हिसाप से उनको अच्छे से विसरजित कर दीजेगा जलाशे में नदी में केसी पात्र में इतना ही मुझे मालूम है बाकि आप तो आपके हिसाप से कर सकते हैं तो इंस्टागाम के कुछ कमे से आये थे वो भी हम एक बार देख लेते हैं सम्रिद्धी आधव जी बोलती है आप अपने लड़ू बाबू के लिए आने की स्टोरी बताएगा प्लीज कोशन एंदसर वीडियो में देखिए यह यूडियो में बताऊंगा तो वीडियो जो है बहुत लंबी हो जाएगी तो लोग काना जी को अपना सब मानते हैं शर्दा से पूजा करते हैं उनके साथ बुरा क्यों करते हैं हम लोग काना जी को इतना मानते हैं हमारी हिल्प भी करते हैं मेरी भूवा जी की बेटी दिन रात बस खाना खाना और तब भी उनकी मम्मी को छीन लिया राखी वाले दिन आईसा क्यों करते हैं देखिए बहुत ही भावना पूर्वक जो है अपने प्रश्ट पुछा है क्योंकि एक बात होती है कि एक विद्धी का विद्धान जो बोलते हैं कि वह भगवाल को भी नहीं चुका है तो हम तो एक इनसान मातर है मनुष्य मातर है तो विद्धी के पूज़ा नहीं चलता है दोस्तों तो इसके लिए मैं आपको तो इसके इनिन कोई नहीं बोल सकता मैं सिर्फ आपको साल्ट बना ही नहीं सकता हूँ इसके बाद में देखिए काना की प्यारी भी बोल्टी है भैयाजी जब हम लड़ों को पाजी को लाय थे हमने प्रान-प पूजा की सेवा शुरू कर गया उसी दिन उनकी प्रांट प्रतिष्टाफ हो गए तो देखिए अभी जो मैंने जैसे कहा कि अलग-अलग सब नियम बताते हैं तो बारा लोग के बारा नियम तो आप फॉर्ण नहीं कर सकते हैं तो कृष्ण सखा बोलते हैं वहिए सबसे में क कराना चाहिए प्रोहेली जी पूछते हैं सर हमें क्या बनाना चाहिए आप प्लीज बोलिए छपन भोग में लड़ु वपाजी के लिए चपन भग से रिलेटर एक वीडियो अपलोड की हुई है तो वह उसाब से आप जो है वो कर सकते हैं नरेश कंसल नरेश कमल जी बोलत सब्सक्राइब कर दो नहीं सुलाना है यहां टेंपल में कोई वपाजी को नहीं सुलाते हैं आप अगर घर में चाहे तो उनको बिल्कुल सुला सकते हैं पूछते हैं यह का फुल पॉर्म बताइए तो यह का फुल फॉर्म यह है मेरा नाम है तो इसके लेटर मैंने चानल का शुर्वात किया तो रखा था राधे कृष्णा जी पूछते हैं प्रभू मैं इन दिनों कुछ मांसिक तनाव में हूं उसका चल हल चाहता हूं तो देखिए मांसिक तनाव में होने से तो कृष्ण भक्ति से ज्यादा अच्छा हल सभी मुझे नहीं पता है तो आप आपके हिसाब से जो हुआ भववभगी10 पर सकते हैं तो देहिए वार ये इसके में कहरे पाला वाली कभी से लैट करना है यह तो हो गया देखिए इतने सारे हमारे जो कोशन्स थे वह हमने लिये हैं कहीं ना कहीं वीडियो थोड़ी लंबी हो गई बट दोस्तों मुझे लगता है कि आप सभी के जो सवाल थे वह मैंने सभी के अंसर देने की कोशिश की है जो भी मैं जानता था या फिर वह सब करता हूं इसकी वीडियो मैं नेक्स्ट अगले कभी बिनाओंगा मैं आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो हेल्पुल रहे होगे कोई भी कमेंट सो सब्सक्राइब कर दो सकते हैं थैंकि सो मच पर वाचिंग घरे कृष्णा राधे राधे